गरम पानी में आदा चमच हलती डालके तीन कप माइकरोनी डाल दें। उसमें नमक डाल दें। माइकरोनी अच्छे से पकने के बाद उसे धुलने ठंडे पानी से और ओइल से माइकरोनी को ग्रीस कर ले। इसके बाद कड़ाई में तेल ले ले सरसो का और उसे गरम होने दें उसमें प्याद डाल दे और साथ में डाल दे पनी अच्छे सुसे फ्राइ कर ले उसके पाद आपके पास जो सब्जी हैं उसे एड़ कर ले मेरे पास दी ब्रॉकली, शिमला मिर्च, गाजर और पत्तगोबी सबी सब्जियों को दो मिनेट के लिए फ्राइ कर लेंगे, हलका सा कच्छा पन जाए उसके बाद हम एड़ कर लेंगे माइक्रोणी, माइक्रोणी में हम एड़ करेंगे चिली फ्लैक्स, क्रश क्योई शिबला मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक हम इसमें कोई भी सॉस एड़ नहीं करेंगे, जैसे की सोया सॉस, चिली सॉस या भी टमेटो सॉस सबसे एंड में हम इसमें थोड़ा सा वनेगर एड़ करेंगे, अगर आपके पास नेवू है तो आप वो यूस कर लीजेगा अब इसमें धनिया डाल देंगे और तयार कर लेंगे प्लेट की माइकरोनी खाने के लिए वीडियो अच्छी लगे हो तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल एंड लैक मैं मीडियो शेयर कीजिए कैसे